हेलो गाइस, आज हम इस Python के मॉड्यूल में देखेंगे कि random module क्या-क्या काम करता है। देखिए, random पहले से बिल्ट इन मॉड्यूल है। मॉड्यूल दो टाइप्स के होते हैं, मैंने आप लोगों को क्लियर कराया था, एक यूजर डिफाइंड मॉड्यूल और एक built in module. Built in module का मतलब है पहले से Python के अंदर बना हुआ मॉड्यूल है random. इसको हम क्या करेंगे, यूज करेंगे और इसको यूज करके कुछ फंक्शंस इंप्लीमेंट करेंगे, वो अपने पास क्या-क्या आउटपुट देंगे, वो सारी चीजें मैं क्या करूंगा, क्लियर कराऊंगा। तो random क्या करता है, पहले चलिए मैं एक बार क्लियर करा देता हूं। random अपने को random नंबर जनरेट करके दे सकता है। अ, किसी लिस्ट के अंदर से random आपको लिस्ट का आइटम चाहिए वो आपको काम करके देगा। अ, कोई लिस्ट बनी हुई है उसको आपको सफल कराना है तो आप random का यूज कर सकते हैं। random आपको float नंबर भी जनरेट करके दे सकता है, मतलब किसी नंबर के बीच में आपको float random नंबर चाहिए तो आप random का यूज कर सकते हैं। तो random module आपको कुछ बिल्ट इन फंक्शन देता है, वो बिल्ट इन फंक्शन जो है वो random के ही बने हुए फंक्शन है, आप उसको यूज करेंगे और अपने प्रोसेस को क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे। तो random के कौन-कौन से फंक्शंस हैं वो मैं आपको क्या करता हूं, क्लियर कराता हूं, क्योंकि random समझना जरूरी है। और random के बेसिस पे हम क्या करने वाले हैं, एक प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं आगे के पार्ट्स में, जिस प्रोजेक्ट में मैं random का यूज करूंगा और अपने लॉजिक को मिला के आपके सामने एक प्रोजेक्ट डेवलप करूंगा। प्रोजेक्ट का नाम क्या है, ये पूरा प्रोसेस मैं आगे के पार्ट्स में क्या कर दूंगा, क्लियर कर दूंगा। तो अभी हम random module को समझते हैं कि random module होता क्या है। देखिए, सबसे पहले random के पास जो पहला फंक्शन है वो है रैंडइंट। देखिए रैंडइंट फंक्शन क्या करता है पहले आप समझिएगा। रैंडइंट फंक्शन में हम क्या करते हैं, random डॉट रैंडइंट, पहले आपको इंपोर्ट कराना है random, फिर आपने यहाँ पे लिखा random डॉट रैंडिट। देखिए रैंडिट क्या करता है, जो आपने दो नंबर दिए हैं, दो आर्गुमेंट चाहिए उसको, एक कौन सी वैल्यू और एक कहां तक की वैल्यू। तो आपने यहाँ पे फाइव कॉमा टेन पास किया, मतलब दो पैरामीटर पास किए, फाइव मतलब यहां से स्टार्ट करना है, टेन मतलब यहां तक जाना है। देखिए फाइव कॉमा टेन के बीच की कोई भी वैल्यू आपको random जनरेट करके दे देगा, और फाइव और टेन उसमें इंक्लूडेड है। इंक्लूडेड होने का मतलब फाइव भी दे सकता है आउटपुट में। ये आपको कोई एक ही वैल्यू देगा, रैंडिट आपको टोटल नंबर ऑफ एक ही वैल्यू देगा, बस एक वैल्यू वो क्या हो सकती है, वो इनके बीच की भी हो सकती है, और ये जो मैंने लिखा है वो भी नंबर आपके पास आ सकता है। तो random डॉट रैंडिट अपने को एक random नंबर जनरेट करके देता है, मैं आपको क्लियर करता हूं। और जो random नंबर वो जनरेट करके देता है वो random नंबर इन नंबर के बेसिस पे क्या होते हैं, बने हुए रहते हैं। जैसे फाइव कॉमा टेन, तो फाइव कॉमा टेन के बीच के random आपको मिल सकते हैं, या फाइव कॉमा टेन में कोई भी एक वैल्यू आपको मिल सकती है। तो random डॉट रैंडिट को क्लियर करेंगे देखिए पहले। और फिर देखिए दूसरा फंक्शन है रैंड रेंज। रैंड रेंज क्या करता है, सेम random नंबर जनरेट करके देता है। अब देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर रैंडिट भी सेम नंबर आपको दे रहा है, सेम आपको लॉजिक बता रहा है कि फाइव कॉमा टेन पास करिए उसके अंदर से आपको random मिल जाएगा, या वो दोनों वैल्यू में से कोई एक वैल्यू मिल जाएगी। रैंड रेंज क्या करता है, आपको random नंबर जनरेट करके तो देता है, मगर जैसे आपने यहाँ पे थ्री कॉमा नाइन किया तो नाइन कभी भी आपको random नंबर में नहीं मिलेगा, नाइन को इंक्लूड नहीं करने वाला, वो थ्री को तो इंक्लूड कर सकता है। जैसे मैंने कहा कि थ्री कॉमा फाइव, तो थ्री कॉमा फाइव में थ्री और फोर ही आपके पास आएगा, फाइव इंक्लूड नहीं होगा। क्योंकि हम जब लूप में भी रेंज का यूज करते हैं तो क्या लॉजिक होता है, मैं आपको क्लियर करता हूं।
अगर हम लूप में भी रेंज का यूज करते हैं तो रेंज के अंदर जो आप कंडीशन पॉइंट पास करते हैं, जैसे मैंने वन कॉमा फाइव पास किया, अगर फाइव आपकी कंडीशन है तो फाइव वाली वैल्यू को नहीं लेता, वो फोर तक लूप को चलाता है। तो रैंड रेंज भी यही काम करता है। अगर आपने थ्री कॉमा नाइन लिया तो नाइन वाले को यूज मत करो, three four five six seven eight में से कोई भी एक random नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए इसके बाद है चॉइस फंक्शन। और चॉइस क्या करता है, पहले इसको क्लियर करते हैं। चॉइस क्या करता है, आपके पास कोई लिस्ट बनी हुई है, लिस्ट के अंदर से कोई भी आपको एलिमेंट दे सकता है, random एलिमेंट। तो चॉइस फंक्शन के थ्रू आप किसी लिस्ट में से random वैल्यू क्या कर सकते हैं, गेट कर सकते हैं। इस पूरे प्रोसेस को पहले हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली करते हैं। इसके बाद और फंक्शंस है वो भी हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। ये random module है, Python का इनबिल्ट मॉड्यूल है, ये पहले से बना हुआ मॉड्यूल है, ये random प्रोसेस पे क्या करता है, काम करता है। तो चलिए हम इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं। देखिए देखिए मैंने यहाँ पे एक फाइल बना रखी है डेमो डॉट पी वाई। आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना है random को, तो आप इंपोर्ट का यूज करिए और यहाँ पे random लिख दीजिए। देखिए और थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, आप इसको दूसरे एडिटर में भी कर सकते हैं। वैसे Python के लिए और भी एडिटर आते हैं, आप पाईचार्म में भी यूज कर सकते हैं, मगर मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ, मैं सबलाइम में करता हूँ। आप लोग दूसरे एडिटर में या इसके खुद के बने हुए एडिटर में भी इसको यूज कर सकते हैं। देखिए पहला है रैंडिट। तो पहले सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल ले लेता हूँ एन नाम का और यहाँ पे लिखता हूँ random डॉट रैंडिट। और रैंडिट आपको क्या करता है, एक random नंबर जनरेट करके देता है। जैसे मैंने यहाँ पे पास किया टू कॉमा एट, तो टू कॉमा एट के बीच का कोई भी random नंबर आ सकता है आपके पास, टू भी आ सकता है और एट भी आ सकता है। और मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूं एन को। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट और इसके बीच में पास कर दिया एन। जैसे ही मैंने प्रिंट के बीच में एन पास किया तो ये क्लियर है कि random डॉट रैंडिट जो लिखा है ये अपने को random नंबर जनरेट करके देगा दोनों के बीच में से या खुद को इंक्लूड करके भी। तो हम देखिए एक बार आउटपुट देखते हैं कि आउटपुट क्या आता है, जिससे आपके सामने क्लियर हो जाए। देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसको क्लियर स्क्रीन कर देता हूँ। वैसे क्लियर स्क्रीन ऑलरेडी है और इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। और यहाँ पे देखिए डेमो डॉट पी वाई को मैं रन करता हूँ तो मेरे सामने क्या आया है, टू आ गया मेरे पास। देखिए अगर मैं यहाँ पे एक बार और इस फाइल को रन करूं तो कोई और random नंबर आ गया, देखिए सिक्स आ गया। मैं यहाँ पे रन करता हूं और आ सकता है टू आ गया। देखिए मैं यहाँ पे रन कर सकता हूँ थ्री आ गया। देखिए मैं यहाँ पे रन करता हूँ सेवन आ गया, मतलब एट भी आ सकता है। मैं ये क्लियर कराना चाह रहा हूँ तो कोई भी random नंबर आपके पास आ सकता है उन रेंज के बीच में और उन दोनों को इंक्लूड करके। अब देखिए दूसरा देखते हैं रैंड रेंज। रैंड रेंज क्या करता है, सेम टाइप का ही कॉन्सेप्ट है। मैं एक अलग वेरिएबल ले लेता हूं एन वन नाम का। देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूं random dot rand H, rand range करके आता है। रैंड रेंज करके आप यहाँ पे पास करिए। मैंने कहा कि मुझे टू कॉमा फोर चाहिए, तो देखिए टू कॉमा फोर मैंने यहाँ पे पास किया और प्रिंट एन वन किया। देखिए प्रिंट एन वन करोगे तो क्या होगा, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। Random डॉट रैंड रेंज जो आपने लिखा है उसमें वो आपको टू और थ्री में से कोई एक आंसर देगा, फोर नहीं देने वाला, मतलब फोर को इंक्लूड नहीं करेगा। तो एक बार मैं इसको रन करता हूं, फिर आपके सामने चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। देखिए मैं इसको क्लियर स्क्रीन कर देता हूं।
और यहाँ पे हिट करता हूँ। देखिए तो यहाँ पे देखिए थ्री तो उससे आया, रैंड इंट से आया, और टू किससे आया, रैंड रेंज से। देखिए मैं इसको एक बार और रन करता हूँ तो देखिए फाइव आया और यहाँ पे थ्री आया। कभी भी फोर आंसर नहीं आने वाला, फोर को इंक्लूड नहीं करेगा रैंड रेंज। देखिए मैं इसको एक बार और हिट करता हूं तो आपके सामने थ्री कॉमा थ्री आ गया, मतलब थ्री आ गया, उसमें भी थ्री आया और इसमें भी थ्री आया। तो आपके सामने रैंड इंट क्लियर हो गया होगा, रैंड रेंज क्लियर हो गया होगा, क्योंकि इसको समझना जरूरी है। हम आगे लॉजिक्स इंप्लीमेंट करेंगे, हम आगे कोई प्रोजेक्ट बनाएंगे, random का यूज करेंगे, तो आपको सारे लॉजिक पता होने चाहिए जो मैं आपको बता रहा हूं। देखिए अब आगे के फंक्शंस को देखते हैं। देखिए एक बार मैं क्या करता हूं, इसको एक बार के लिए, चलिए मैं एक नई लिस्ट बना देता हूं। यहाँ पे मैंने एक लिस्ट बनाई एल नाम की, और उसके अंदर मैंने वेरिएबल में वैल्यू क्या कर दी, स्टोर कर दी टेन ट्वेंटी थर्टी, और यहाँ पे मैंने स्टोर कर दिया फोर्टी। तो आप देखिए लिस्ट के अंदर कितने एलिमेंट स्टोर किए, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट इसके अंदर है चार। तो random डॉट आप चॉइस का यूज करेंगे तो कोई एक एलिमेंट आपको मिल सकता है। चॉइस में आ, कौन सी चॉइस एलिमेंट है वो रैंडमली है, रैंडमली कोई भी ऑर्डर का डेटा आपके पास क्या हो जाएगा, आ जाएगा। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, रन करके आपको दिखा देता हूँ। मैं एक वेरिएबल में ले लेता हूँ, एलसी नाम का वेरिएबल बनाया और यहाँ पे मैंने लिखा random डॉट चॉइस। देखिए random डॉट चॉइस में आपको यहाँ पे पास करना है एल को, और यहाँ पे आप प्रिंट करिए एल सी को। देखिए मैंने यहाँ पे प्रिंट किया एल सी, और मैं इसको क्या करता हूँ, रन करता हूँ। देखिए एक बार तो आपके सामने देखिए जो आंसर आया वो ट्वेंटी आया, तो ट्वेंटी इसके अंदर है। तो जो एलिमेंट इसके अंदर है कोई भी एक एलिमेंट आपके पास मिल सकता है। ये मैं आपको क्लियर करता हूँ। देखिए क्लियर स्क्रीन कर देते हैं एक बार, और मैं इसको रन करता हूँ फाइल को, तो आपके पास टेन आ गया। तो ये क्लियर है कि चॉइस अपने को क्या करता है, लिस्ट के अंदर से कोई भी एक एलिमेंट चॉइस में दे देगा। और जो आगे हम प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं उसमें चॉइस का यूज सबसे ज्यादा होगा, वो मैं आपको क्लियर कर देता हूं। तो चॉइस आपको फंक्शन क्लियर होना चाहिए कि चॉइस लिस्ट में से कोई भी चॉइस आपको रिटर्न कर सकता है, कोई भी नंबर रिटर्न कर सकता है। देखिए आगे के पार्ट्स में देख लेते हैं कि और कौन कौन से फंक्शन है, देखिए जिससे आपके सामने चीजें क्लियर होंगी। देखिए इसमें पहला है random, और random एक मॉड्यूल भी और random फंक्शन भी है। Random डॉट random फंक्शन को यूज करेंगे तो क्या होगा, जीरो से वन की कोई भी फ्लोटिंग वैल्यू आपको मिल जाएगी। इसके बीच का आपको एक फ्लोटिंग नंबर क्या करेगा, रिटर्न कर देगा। अब देखिए यहाँ पे सफल है, सफल क्या काम करता है, आपने कोई लिस्ट बनाई, लिस्ट की वैल्यू का आपको सफल कराना है, मतलब लिस्ट में से कोई सा भी एलिमेंट खिसक जाए, कोई सा भी एलिमेंट जैसे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी है, फोर्टी पहले आ जाए, टेन बाद में चला जाए, तो आपका एलिमेंट को अगर सफल कराना है तो आप सफल का यूज कर सकते हैं। देखिए इसके अंदर एक फंक्शन है uniform. uniform क्या करता है मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। uniform आपको दो नंबर के बीच में आपको एक float नंबर रिटर्न कर देगा। जैसे आपने लिखा थ्री कॉमा फाइव, तो थ्री कॉमा फाइव का कोई भी फ्लोट आपको क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा। तो इन तीन फंक्शंस को हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करते हैं, जिससे आपके सामने चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। random देखेंगे, सफल देखेंगे और uniform करके फंक्शन को क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए मैं यहाँ पे सबसे पहले random को यूज करता हूँ। मैं यहाँ पे जाता हूँ और एक वेरिएबल ले लेता हूँ आर नाम का, और यहाँ पे random डॉट random फंक्शन को ही यूज करता हूँ। राउंड ब्रैकेट इसके अंदर लगा देता हूँ और प्रिंट आर करता हूँ। आपके सामने दिख जाएगा कि ये आपको जीरो से वन के बीच का कोई भी फ्लोट आपको रिटर्न कर देगा। देखिए मैं यहाँ पे रन करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए तो यहाँ पे देखिए आपके पास जो वैल्यू आई है वो क्या आई है, zero point five point अब कोई और वैल्यू आएगी नेक्स्ट टाइम आप करेंगे तो 0.69, मतलब आपको जीरो के वन के बीच की कोई भी फ्लोट आपको वैल्यू चाहिए तो आप random डॉट random फंक्शन को यूज कर सकते हैं। देखिए आगे था आपका सफल। सफल क्या करता है, लिस्ट के केस में काम आता है। जैसे आपके पास कोई लिस्ट बनी हुई है, मैंने यहाँ पे लिया एल और यहाँ पे लिया ten comma twenty comma thirty comma forty. अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, नीचे की साइड ले लेता हूँ एक बार, इसको यहाँ से कट करके यहाँ पे पास कर देता हूँ और यहाँ पे आपके सामने सफल करके दिखाता हूँ। देखिए आपको अलग से वेरिएबल में नहीं लेना, वो एल को ही क्या करेगा, सफल करेगा। तो बस आपको यहाँ पे लिखना है random डॉट सफल और सफल में यहाँ पे पास कर देना है एल को, और प्रिंट आप यहाँ पे एल को करेंगे तो आपकी लिस्ट के एलिमेंट सफल दिखेंगे। मतलब जो एलिमेंट पहले नंबर पे है वो जरूरी नहीं है कि पहले नंबर पे रहेगा सफल करने के बाद, तो कोई सा भी एलिमेंट किसी भी नंबर पे खिसक के आ सकता है। तो random डॉट सफल के लॉजिक से देखिए मैं आपको यहाँ पे रन करके दिखाता हूँ जिससे आप समझ पाए। अभी देखिए थर्टी आ गया पहले नंबर पे, और जबकि आप देखिए मैंने स्टोर में थर्टी क्या कर रखा है, थर्ड नंबर पे, मतलब टू इंडेक्स पे इसको रख रखा है। अब देखिए मैं यहाँ पे और हिट करता हूँ और देखेंगे तो ट्वेंटी पहले आ गया। तो सफल क्या कर रहा है, लिस्ट के एलिमेंट को सफल कर दे रहा है। अब आते हैं देखिए लास्ट है अपना यूनिफॉर्म करके है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ, यू नाम से चलिए बना लेता हूँ, और यहाँ पे random डॉट uniform को यूज कर लेता हूँ। uniform करके फंक्शन का नाम था, इसके अंदर दो पैरामीटर पास होंगे। पहला पैरामीटर होगा कि कहां से कहां तक की वैल्यू को random float चाहिए, तो मैंने थ्री कॉमा नाइन पास किया, तो थ्री कॉमा नाइन के बीच में कोई भी random वैल्यू आपको क्या हो जाएगी, मिल जाएगी, float के अंदर मिलेगी, ये क्लियर देखिएगा। और मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको हिट करके दिखाता हूँ, आपके सामने चीजें क्या होंगी, क्लियर होंगी। और मैं यहाँ पे इस फाइल को रन करता हूँ, रन करते ही देखिए यहाँ पे 7.11 आया है। देखिए सेकंड टाइम हिट करूंगा तो आप यहाँ पे देखिए 4.30 आया है। तो uniform क्लियर है कि अपने को float वैल्यू रिटर्न करेगा, और random क्लियर है कि ये भी float देगा मगर जीरो से वन के बीच में, इसमें कोई पैरामीटर नहीं पास करना। और सफल में आपको लिस्ट पास करनी पड़ेगी। क्लियर है कि एक एक फंक्शन का रोल आपके सामने क्लियर होना चाहिए कि फंक्शंस क्या काम कर रहे हैं। तो अभी के पार्ट में आपको random module क्लियर हो गया होगा कि random module क्या करता है, random module में आपको क्या-क्या फंक्शंस मिलते हैं, उनके क्या-क्या लॉजिक्स होते हैं, ये सारी चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much guys.